असलाम अलकूम आज बनाएंगे शुर्क रुमार इसके लिए मैंने फुल क्रिम फ्रेश मिल्क लिए याट लिटर दूद्की में खीर बना रही हूं कि दूद्ध को गरम करने हैं यास पर दूद्ध गरम होने के बाद एक आदा चमट सोडा दालने का खाने का सोडा दालने से दूद्ध फुटता नहीं कि राए फुड़ाए कि आठ लिटर दूद्ध को मैंने एक किलो शक्कर दाली हूं और दूद्ध में शक्कर को पीगला को लेनेगा अच्छी तरह से अच्छे बार बार हालातिया रहनेगा दूद्ध को अभी सेमय दालनेगा भुनिवे आठ लिटर दूद्ध को पाव किलो शेमय दालनेगा और शेमय को एक दस मिट के लिए पक्तनी रखनेगा अच्छे राए इस दूद्ध में डालकर रखनेगा इसका कलर आता है भीगने रखने से उपसे ड्राइफूट डालनेगा थोड़े बादाम अच्छे अच्छे चारो ले अक्रोड तुपना जितना मसाला लगते उसमें उत्ता तुमें दालो खिर में इस मसाले की रेष्पी मेरे चाइनल पर है खुजूर रहे पिसे हुआ खुजूर दालने से दम दूद में गाड़ा पनाता है तुम खवा भी दाल सकते हैं दूद में पकाकर केश्य रहे हो कि इलाची पावडर रहे हैं इसे दूद में दाल कर घूल कर खिर में दालने का ऐसे दालने से दूद में इलाची पावडर की गोठीडा नहीं होते कि पंद्रा मिनिट के लिए पक्तनी रखने का एकदम गाड़ा पनाते हैं खिर में मिलक पावडर या या खवा दालने की ज़रुद नहीं उपर से घी दालो दरू बनाओ मैंने खिर की मसाले की लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है आप जाके देख सकते हो यह चाहिने को लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो दूआ में आ रखना फिर मिलेंगे नहीं रेस्पी के साथ अल्ला अफिस झालो